दोस्तों, मुसलमान कहते हैं कि इस्लाम में बुत परस्ती हराम है, यानी कि मुसलमान मूर्ति की पूजा नहीं करते। लेकिन सच तो यह है कि मूर्ति पूजा हर धर्म में है, बस उनका तरीका अलग है। मूर्ति पूजा का मतलब है किसी पराशक्ति अथवा दैवीय शक्ति को एक साकार रूप देकर उसके प्रति श्रद्धा रखना, यह जानते हुए भी कि वो पत्थर या मूर्ति स्वयं ईश्वर नहीं है। मक्का में काबा में पूर्व दिशा में स्थित अल हजर अल असवाद या हजर असवद अर्थात काला पत्थर नाम से मशहूर यह पत्थर हर मुस्लिम के लिए उतना ही पवित्र माना जाता है जितना एक भक्त के लिए एक देवता की मूर्ति। हज के दौरान हर हाजी की कोशिश ये रहती है कि वह इस काले पत्थर के दर्शन तो अवश्य करे और हो सके तो वो इसे चूमे भी। अब जब एक पत्थर को देखना, उसे चूमने की कोशिश करना एक हज करने वाले मुस्लिम का धर्म बन जाता है, तो क्या यह बुतपरस्ती नहीं हुई? भले ही उस पत्थर को कोई शक्ल नहीं दी गई हो, क्योंकि उस परम शक्ति को कोई भी धर्म, चाहे सनातन धर्म हो या फिर इस्लाम या फिर बौद्ध या फिर ईसाई या फिर सिख, किसी के प्रवर्तक ने जो रूप देखा ही नहीं तो फिर उसकी मूर्ति को बनाना भी संभव नहीं है। परंतु जिस प्रवर्तक ने जैसा रूप अपने अनुयायियों को दिखा दिया, उन्होंने वही मूर्तियां बनाकर ईश्वर की पूजा करने लगे। क्योंकि इस्लाम में यह अवधारणा बिठा दी गई है कि ये अल हजर अल असवाद नामक पत्थर अल्लाह ने ऊपर से भेजा है, इसीलिए इसके दर्शन करो और चूमो। ये हज पर आने की गवाही है। क्या यह बुतपरस्ती नहीं है? एक पत्थर के दर्शन करना या काबा की परिक्रमा करना, जो कि एक साकार इमारत है, उसके चारों ओर सात बार चक्कर लगाना, क्या यह बुतपरस्ती का उदाहरण नहीं है? जैसा हिंदू मंदिर में शिवलिंग के चारों ओर परिक्रमा करके उस शिवलिंग को पूजते हैं, जब अल्लाह निराकार है और उन्होंने आखिरी नबी मोहम्मद साहिब को बनाकर भेजा, तो फिर क्यों मोहम्मद साहिब ने इस काले पत्थर को पुनर्स्थापित कर बुतपरस्ती करवाना शुरू की? मोहम्मद साहिब ने इस काले पत्थर को नहीं तोड़ा, जबकि अन्य मूर्तियों को काबा से तोड़कर हटवा दिया। इसका एक कारण यह हो सकता है कि वे सभी मूर्तियां किसी न किसी मनुष्य के रूप में होंगी और मोहम्मद साहिब अल्लाह को मनुष्य रूप नहीं देना चाहते होंगे, क्योंकि उन्होंने एक नए धर्म इस्लाम की स्थापना करनी थी। अगर वो उन 360 मूर्तियों को काबा में ज्यों का त्यों रहने देते तो शायद इस्लाम धर्म की उत्पत्ति ही कभी ना होती, क्योंकि तब उस समय के अरब निवासी इस नए धर्म को क्या अलग समझते, जो कि सिर्फ एक पत्थर को रहने दिया और बाकी मनुष्य रूप मूर्तियों को तोड़ दिया। क्योंकि पत्थर से मानवीय शक्ल बनाई जा सकती है, पर मानवीय शक्ल से पत्थर नहीं बनाया जा सकता है। इसीलिए मोहम्मद साहिब ने अपने नए धर्म की उत्पत्ति के लिए मूर्तियों को तोड़वाना बेहतर समझा होगा। पर वो पत्थर को इसलिए नहीं हटा पाए क्योंकि वो पत्थर उन्होंने खुद स्थापित किया था। खुदा का नबी होने के पाँच साल पहले वे भला अपनी ही बात को कैसे झुटलाते? अगर वो इस पत्थर को भी तोड़ देते तो उन्हें फिर कौन नबी मानता कि पहले तो खुद स्थापित करवाया और खुद नहीं तोड़वा दिया। दुनिया का हर मुसलमान काबा की ओर मुंह करके ही नमाज पढ़ता है, अर्थात वो स्वयं निराकार ईश्वर को एक विशेष दिशा और एक भवन तक ही सीमित रखता है। यदि ये साकार आराधना नहीं है तो किसी और दिशा में मुंह क्यों नहीं किया जाता? फिर फकीरों की कब्र जो साकार है उसके प्रति भी श्रद्धा रखी जाती है और जियारत की जाती है, वो भी साकार पूजा ही तो है। इसीलिए साकार पूजा या मूर्ति पूजा हर पंथ में है, बस तरीके अलग अलग हैं और देखने का नजरिया अलग है।